क्वेश्चन है, अलैंगिक प्रजनन लैंगिक प्रजनन से भिन्न होता है। अलैंगिक प्रजनन में क्या होता है? तो जो अलैंगिक प्रजनन होता है वह लैंगिक प्रजनन से भिन्न होता है, क्योंकि जो अलैंगिक प्रजनन है इसमें नए जीव जनक जो होते हैं माता पिता के समान ही दिखाई देते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो माता पिता से संतानों में विभिन्न लक्षणों के स्थानांतरण का विषय तथा उससे संबंधित कारणों और नियमों का अध्ययन क्या कहलाता है? अनुवांशिकी कहलाता है। और गुणसूत्र में पाए जाने वाले जो अनुवांशिक पदार्थ होते हैं इन्हें हम जीनोम कहते हैं। अनुवांशिक लक्षणों को पीढ़ी दर पीढ़ी ले जाने वाले लक्षण को कारक कहा जाता है। और जो अलैंगिक प्रजनन होते हैं वो जितने भी लैंगिक प्रजनन होते हैं उनसे भिन्न होते हैं, क्योंकि जो अलैंगिक प्रजनन होता है उसमें जो नए जीव उत्पन्न होते हैं वो अपने माता-पिता के समान होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बढ़ते भ्रूण के लिए पोषक ऊतक का कार्य करता है? आंसर हो जाएगा यहाँ पर कौन पोषण का कार्य करता है भ्रूण के लिए? ये करते हैं एंडोस्पर्म। तो एंडोस्पर्म जो होते हैं, जो भ्रूण में डेवलपमेंट होता है, वृद्धि होता है, उनके लिए पोषक ऊतक का काम करते हैं। भ्रूण में पांचवें सप्ताह तक तीन जनजाति स्तरों का निर्माण हो जाता है। निषेचन के लगभग दस सप्ताह के विकसित युग्मनज को भ्रूण तथा युग्मनज में होने वाले विभिन्न क्रमिक परिवर्तनों को क्या कहा जाता है? भ्रूणीय विकास कहा जाता है। भ्रूण का पोषण जरायु, जिसको कि कॉरिन कहा जाता है, एमनियान एवं अपरा या जिसको कि हम लोग प्लेसेंटा कहते हैं, इसी प्लेसेंटा के द्वारा होता है। और निषेचन क्रिया के बाद बना युग्मनज तीव्रता से समसूत्री विभाजन द्वारा विभाजित होने लगता है। अंडाशय का मुख्य कार्य क्या है? अंडाशय का मुख्य कार्य अंडाणु पैदा करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रकार के अलैंगिक प्रजनन को पहचानने जिसमें जड़, तने और पत्तियां जैसे पौधे के कुछ हिस्सों के माध्यम से प्रजनन शामिल होता है। तो ये क्या हो जाएंगी? ये हो जाएगा वानस्पतिक प्रजनन। एक प्रकार के अलैंगिक प्रजनन को वानस्पतिक प्रजनन जड़, तने और पत्तियों जैसे पौधे के कुछ हिस्सों के माध्यम से प्रजनन इसमें शामिल होता है। अनावृतबीजी और आवृतबीजी पादपों में मुख्यतः लैंगिक जनन होता है।
तो आपसे पूछे कि जो अनावृत होते हैं और आवृत बीजी होते हैं, इनमें किस तरीके की जनन होती है? तो यहाँ पर जो होता है वह लैंगिक जनन होता है। नर युग्मक तथा अंड कोशिका के संयोजन से युग्मनज बनता है और इसे ही हम लैंगिक जनन कहते हैं। और त्रिसंयोजन के फलस्वरूप त्रिगुणित भ्रूणपोष बनता है। जीवाणुओं में अलैंगिक जनन द्विभाजन द्वारा, कोनो कोनिडिया द्वारा एवं अंतः बीजाणु द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यौन प्रजनन में माता पिता का योगदान होता है। तो यौन प्रजनन में माता पिता का योगदान होता है अपने जीन का आधा हिस्सा। जोहानसन ने 1905 में सबसे पहले जीन शब्द का प्रयोग किया था। यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जीन शब्द किसके द्वारा दिया गया था? जोहानसन के द्वारा दिया गया था। डब्ल्यू वाटसन ने सर्वप्रथम जेनेटिक्स नाम का प्रयोग किया था। डीएनए का वह छोटा खंड जिसमें अनुवांशिक कूट निहित होता है वह क्या कहलाता है? जीन कहलाता है। एक जीन के द्वारा एक एंजाइम का संश्लेषण होता है। जीन विनिमय के द्वारा ही माता-पिता के गुणों का विनिमय होता है और संतान में दोनों के गुण दिखाई पड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी जीव पुनर्जनन और मुकुलन द्वारा प्रजनन कर सकता है? तो इनमें से ऐसा कौन सा जीव है जो पुनर्जनन और मुकुलन के द्वारा प्रजनन करते हैं? तो आंसर हो जाएगा हाइड्रा। हाइड्रा जो होते हैं इनमें प्रजनन पुनर्जनन या मुकुलन के द्वारा होता है। हाइड्रा जो होता है वो सिलेंट्रेटा फाइलम का होता है और इस संघ के प्राणी जो होते हैं जलीय द्विस्तरीय होते हैं। सिलेंट्रिका सिलेंट्रेटा संघ के जीव के चारों ओर कुछ धागे की तरह संरचनाएं पाया जाता है जो कि भोजन पकड़ने में मदद करती है। सिलेंट्रेटा संघ के जीव में सिर और गुदा नहीं होता है। सिलेंट्रेटा संघ के लार्वा मुख्यतः प्लैनुमा कहते हैं और इसकी पहचान गुहा थैली जैसी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा में किस प्रकार का अलैंगिक प्रजनन होता है? तो जो अमीबा होते हैं उनमें भी अलैंगिक प्रजनन होता है, लेकिन उनका प्रकार क्या होता है? इनमें होता है बाइनरी विखंडन। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बाइनरी विखंडन। अमीबा का अर्थ बदलना, इसका वैज्ञानिक नाम अमीबा प्रोटियस है। अमीबा प्रोटोजोआ संघ की प्राणी है और इस संघ के जंतु एक केंद्रीय या बहुकेंद्रीय होते हैं। इस संघ के प्राणी में प्रजनन अलिंगी तथा लिंगी दोनों विधि द्वारा संपन्न होते हैं। अलिंगिक प्रजनन द्विविभाजन, बहुविभाजन या मुकुलन के द्वारा होता है और लिंगी प्रजनन नर तथा मादा युग्मकों के समागम से होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुणसूत्र में क्रोमेटिड्स जिस बिंदु पर संलग्न होते हैं उस बिंदु का नाम क्या है? तो जो गुणसूत्र होते हैं उनमें क्रोमेटिड्स जिस बिंदु पर संलग्न होते हैं उस बिंदु को हम कहते हैं सेंट्रोमियर। प्रत्येक गुणसूत्र के पांच भाग होते हैं। पहला पैलिकल तथा मैट्रिक्स, दूसरा होता है क्रोमेटिड, तीसरा होता है सेंट्रोमियर, चौथा होता है सेकेंडरी कंस्ट्रक्शन, चौथा होता है सैटेलाइट और फिर लास्ट होता है टेलोमियर। तो ये सब गुणसूत्र के भाग होते हैं। सबसे पहला जो पेलिकल है, पेलिकल के द्वारा घिरा हुआ भाग क्या कहलाता है? मैट्रिक्स कहलाता है। मैट्रिक्स में गुणसूत्र की पूरी लंबाई में दो समांतर कुंडलिक धागों के समान रचना होती है, जिसे हम क्या कहते हैं? क्रोमेटिड्स या अर्ध गुणसूत्र कहते हैं। और प्रत्येक क्रोमेटिड में दो या अधिक अत्यंत महित कुंडलित धागे के समान रचनाएं पाई जाती है, जिन्हें हम कहते हैं क्रोमोनिमाटा। और क्रोमेटिड डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन का बना हुआ होता है। ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है कि जो क्रोमेटिड होते हैं वह किसका बना हुआ होता है, तो यह क्रोमेटिड डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन का बना हुआ होता है। सेंट्रोमियर गुणसूत्र को आकार निश्चित करता है। सेंट्रोमियर के कारण गुणसूत्र दो भागों में विभाजित हो जाता है। और डीएनए के क्रियात्मक खंड को हम क्या कहते हैं? डीएनए के क्रियात्मक खंड को हम जीन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भ्रूण को एक विशेष ऊतक की सहायता से मां के रक्त से पोषण प्राप्त होता है। तो ऐसा कौन सा ऊतक है जिसके कारण भ्रूण को अपनी मां के रक्त से पोषण प्राप्त होता है? वह है गर्भनाल। भ्रूण को एक विशेष ऊतक गर्भनाल की सहायता से मां के रक्त से पोषण प्राप्त होता है। भ्रूण का पोषण कॉरिन, एन्यान एवं अपरा, जिसको कि हम प्लेसेंटा कहते हैं, इनके द्वारा होता है। और मनुष्य में निषेचन की क्रिया मादा की अंडवाहिनी में फैलोपियन ट्यूब जिसको बोलते हैं अंडवाहिनी, इसी में निषेचन की क्रिया होती है। इस क्रिया में नर युग्मज का केवल केंद्रक भाग लेता है, जबकि संपूर्ण मादा युग्मकों इसमें भाग लेते हैं और प्रत्येक मादा में एक जोड़ा अंडाशय होता है। नेक्स्ट है, प्रोस्टेट ग्रंथि किसके नीचे मौजूद होती है? तो जो प्रोस्टेट ग्रंथि होती है ये मूत्राशय में अवस्थित होती है। नेफ्रॉन या वृक्क नलिका में रुधिर से छनकर आए जल एवं शेष उत्सर्जी पदार्थों के मिश्रण को क्या कहते हैं? मूत्र कहा जाता है, जो मूत्राशय में जमा होता है। जो पीला रंग होता है मूत्र में, वह हीमोग्लोबिन के अपघटन से निर्मित यूनो यूरोक्रोम नामक वर्णक के कारण होता है। मूत्र स्राव की मात्रा के बढ़ जाने को ड्यूरेसिस कहते हैं और प्रोस्टेट ग्रंथि से स्रावित क्षारीय द्रव वीर्य का मुख्य भाग बनाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रा जो प्रजनन करता है वह किस तरीके की होती है? तो हाइड्रा में देखिए मुकुलन के द्वारा होता है। कुछ क्वेश्चन पहले ही हमने इसके बारे में डिस्कशन किया हुआ था। जो हाइड्रा होता है यह मुकुलन के द्वारा प्रजनन करता है और ये कौन से फाइलम का था? ये सीलेंट्रेटा फाइलम का है। और इस संघ अलैंगिक प्रजनन मुकुलन द्वारा तथा लिंगिक प्रजनन युग्मकों द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृषणों में कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तो वृषण जो होते हैं ये मेल में मौजूद होते हैं और इनसे टेस्टोस्टेरोन नाम का एक हार्मोन होता है जो स्रावित होता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन पुरुषोचित लैंगिक लक्षणों के परिवर्धन को एवं यौन आचरण को प्रेरित करता है। नेक्स्ट है, बढ़ते भ्रूण के धारण और पोषण के लिए हर महीने मादा प्रजनन प्रणाली का कौन सा हिस्सा अपने आप को तैयार करता है? आंसर हो जाएगा गर्भाशय। बढ़ते भ्रूण के धारण और पोषण के लिए हर महीने जो मादा होती है, मादा प्रजनन प्रणाली गर्भाशय हिस्सा अपने आप को तैयार करता है। गर्भाशय जो होता है एक ताश पत्ती के समान रचना होती है जो श्रोणि गुहा में स्थित होता है। यह सामान्यतः 7.5 सेंटीमीटर लंबा, 5 सेंटीमीटर चौड़ा और 3.5 सेंटीमीटर मोटा होता है। इससे ऊपर की ओर दोनों ओर अंडवाहिनी खुलती है और इसके नीचे लगा संकरा ग्रीवा कहलाता है। ग्रीवा आगे की ओर योनि में परिवर्तित हो जाता है। गर्भाशय का प्रमुख कार्य निषेचित अंडाणुओं को भ्रूण परिवर्तन हेतु उचित स्थान प्रदान करना होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा यौन और अलैंगिक दोनों रूपों से उत्पन्न होता है? तो इनमें से जो हाइड्रा है ये क्या होता है? यौन और अलैंगिक दोनों ही रूपों से उत्पन्न होता है। नेक्स्ट है, गतिशील जीवाणु कोशिका को क्या कहा जाता है? जो गतिशील जीवाणु कोशिका कहते हैं इन्हें कहा जाता है नर युग्मक। जीवाणुओं में न तो युग्मक का निर्माण होता है और न ही निषेचन होता है। इसमें केवल अनुवांशिक पदार्थों का आदान प्रदान होता है। इसे अनुवांशिक पुनर्योजन है जो तीन प्रकार से होता है, संयुग्मन, जीन वाहन और रूपांतरण। जीवाणुओं में जो जनन होता है मुख्यतः विखंडन के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडा अंडाशय से कोख में किसके माध्यम से लाया जाता है? जो अंडा होता है वो अंडाशय से कोख में किसके माध्यम से लाते हैं? डिंब वाहिनी के माध्यम से लाया जाता है।
अंडवाहिनी जिसको कि फैलोपियन ट्यूब कहते हैं, इसकी संख्या कितनी होती है हमारे शरीर में? मादा में होती है दो, और यह लगभग 10 सेंटीमीटर लंबी होती है और इस नलिका का एक सिरा गर्भाशय से संबंध रहता है और दूसरा सिरा अंडाशय की ओर अंगुलियों के समान झालर बनाता है। इस रचना को हम क्या कहते हैं? फिम्ब्री कहते हैं। अंडाणु जब अंडाशय से बाहर निकलता है तब यह फिम्ब्री द्वारा पकड़ लिया जाता है। फैलोपियन नलिका का प्रमुख कार्य फिम्ब्री द्वारा अंडाणु को पकड़ना और गर्भाशय में पहुंचाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव प्रजनन प्रणाली का कौन सा हिस्सा मां के रक्त से भ्रूण को पोषण प्राप्त करने में मदद करता है? तो मानव प्रजनन प्रणाली का ऐसा कौन सा हिस्सा है? तो वह है गर्भनाल। गर्भनाल क्या करता है? मां के रक्त से भ्रूण को पोषण देने का काम करता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा जानवर अपना लिंग बदल सकता है? तो इसमें से स्नेल जो है ये अपना लिंग भी बदल सकता है। ये दो गुणसूत्र नर एवं मादा दोनों पौधे या जंतुओं में अलग-अलग होते हैं। ऑटोसोम्स ये गुणसूत्र नर एवं मादा में समान रूप से पाए जाते हैं और ये गुणसूत्र कई कोशिकाओं में पाए जाते हैं। घोंघा मोलस्का संघ के जीव हैं और एस्केरिस जो है वह नीमेटोडा जो संघ है उसके जीव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार के प्रजनन में अधिक विविधता उत्पन्न होती है? तो किस प्रकार की प्रजनन में होती है? लैंगिक प्रजनन में। लैंगिक प्रजनन में अधिक विभिन्नता उत्पन्न होती है, जबकि अलैंगिक प्रजनन में जो उनके बच्चे होते हैं या जो भी प्रजनन हो किया जाता है उनके द्वारा, वो क्या होते हैं? एक समान होते हैं, अपने माता-पिता के समान ही होता है, लेकिन लैंगिक प्रजनन में विविधता पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा उभयलिंगी फूल है? तो इनमें से जो सरसों का फूल होता है यह उभयलिंगी होता है। सरसों का फूल जो होता है इसका नाम होता है क्रूसीफेरी। और जिन पुष्पों में पुष्प के एक या अधिक चक्र अनुपस्थित होते हैं उन्हें ही हम अपूर्ण पुष्प कहते हैं। जायंग जो होता है पुष्प का चौथा और सबसे भीतरी चक्र है। जायंग अंडपों से निर्मित होता है। नेक्स्ट है, उस अंग को नाम दें जहां भ्रूण विकसित होता है। तो भ्रूण जो होता है वो कहाँ पर विकसित होता है? भ्रूण विकसित होता है गर्भाशय में। गर्भाशय का प्रमुख कार्य निषेचित अंडाणुओं को भ्रूण में परिवर्धित करने हेतु उचित स्थान प्रदान करता है। गर्भाशय की भित्ति के अंदर की ओर एक कोशिकीय स्तर होता है जिसे गर्भाशय अंत स्तर कहते हैं। गर्भाशय की भित्ति पेशीय होती है जिसके भीतर खाली जगह होती है। छठे माह में भ्रूण जो होता है छोटे शिशु का रूप धारण कर लेता है और फैलोपियन नलिका से अंडाणु गर्भाशय में पहुंचते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृषण डैश में उदर गुहा के बाहर स्थित होती है। तो वृषण जो होती है वह कहाँ पर स्थित होती है? वृषण जो होती है अंडकोश की थैली के में उदर गुहा के बाहर में स्थित होती है। वृषण जिसको कि टेस्टिस कहा जाता है, यह एक नर जनन अंग होता है। यह शहरी से बाहर स्क्रोटल कोश में स्थित होता है। वृषण के अंदर स्थित अंतराली कोशिकाओं या लीडिंग सेलों से नर हार्मोन का स्रावित होता है। यह भी क्वेश्चन बनता है कि जो नर हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, यह कहाँ से स्रावित होता है? तो यह लीडिंग सेलों से स्रावित होता है। सबसे महत्वपूर्ण एंड्रोजन को टेस्टोस्टेरोन कहा जाता है। यह हार्मोन पुरुषोचित लैंगिक लक्षणों के परिवर्धन को एवं यौन आचार को प्रेरित करता है। प्रत्येक मादा में एक जोड़ा अंडाशय उपस्थित रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विखंडन द्वारा पुनः उत्पन्न हो सकता है? आंसर है स्पाइरोगायरा। स्पाइरोगायरा जो होता है विखंडन के द्वारा पुनः ही उत्पन्न हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नवजात बालिका की कोशिकाओं में गुणसूत्र का कौन सा संयोजन होता है? तो एक नवजात बालिका होती है, इनमें गुणसूत्र का कौन सा संयोजन देखने को मिलता है? ये होता है 44 गुणसूत्र होते हैं और एक्स एक्स इसमें अलग से दो होते हैं, तो टोटल कितने हो गए? 46। जो 44 होते हैं, जो समान होते हैं, उन्हें कहा जाता है, उन्हें हम कहते हैं ऑटोसोम। और ये अभी बालिका, नवजात बालिका में बोला गया है, अगर यही नर में बोला होता तो क्या होता? 44 प्लस एक्स वाई होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए पढ़िए, इसमें से कौन सा क्वेश्चन सही हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट होने वाला है। डीएनए अणु दो सर्पिल सीढ़ियों की तरह एक दोहरी पेचदार संरचना बनाने वाले दो लंबे पॉलीन्यूक्लियोटाइड रेशों से बना हुआ होता है। डीएनए से ही आरएनए का संश्लेषण होता है। मेंडल ने 1866 में जीन को विरासत के रूप में देखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निषेचन के परिणाम स्वरूप किस एक का निर्माण होता है? तो निषेचन के परिणाम स्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है। वृषण एवं अंडाशय में युग्मकों के निर्माण की प्रक्रिया को युग्मक जनन कहते हैं। युग्मकों का निर्माण वृषण तथा अंडाशय की जनन कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा होता है।
वृषण में शुक्राणुओं का निर्माण शुक्रजनन तथा अंडाणु का अंडाशय में निर्माण अंडजनन कहलाता है। निषेचित अंडाणु को युग्मनज कहा जाता है। नर युग्मनज एवं मादा युग्मनज के आपस में सम्मिलन से युग्मनज बनने की क्रिया को निषेचन कहा जाता है। नेक्स्ट है, मादाओं में अंडाणु उत्पादन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो मादाओं में जो अंडाणु उत्पादन की प्रक्रिया होती है इसे कहा जाता है अंडजनन। अंडाशय उदर के निचले भाग में श्रोणि गुहा में दोनों ओर दाएं एवं बाएं एक एक स्थित होते हैं। प्रत्येक अंडाशय एक अंडाकार रचना होती है। अंडाशय के भीतर अणुओं का अंडजनन द्वारा निर्माण होता है। अंडाशय का बाहरी स्तर एपिथेलियम का बना हुआ होता है, इसे जनन एपिथेलियम कहते हैं। अंडाशय का मुख्य कार्य अंडाणु पैदा करना है। नेक्स्ट है, महिलाओं में यौवन की शुरुआत किससे होती है? महिलाओं में यौवन की शुरुआत जो होती है रजोदर्शन के दौरान होती है। महिलाओं में यौवन की शुरुआत रजोदर्शन से होती है, जो कि महिलाओं में प्रजनन काल 12 से 13 वर्ष की उम्र में प्रारंभ हो जाता है, जो 40 से 50 वर्ष की उम्र तक चलता है। इस प्रजनन काल में गर्भावस्था को छोड़कर प्रति 26 से 28 दिनों की अवधि पर गर्भाशय से रक्त तथा उसकी आंतरिक दीवार से श्लेष्मा का स्राव होता है। इस स्राव की जो अवधि होती है वह 3 से 4 दिन होती है। इसे रजोधर्म या मासिक धर्म या ऋतुस्राव का चक्र कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? इनमें से कौन सा कथन सही होने वाला है? नेक्स्ट है ऑप्शन नंबर डी इसका राइट हो। द्विगुणित जीव जिनमें लिंग अलग अलग होते हैं, इनकी द्विगुणित कोशिकाओं में गुणसूत्रों का एक विशेष जोड़ा होता है जो लिंग का निर्धारण करता है। इन्हें ही हम क्या कहते हैं? लिंग गुणसूत्र कहते हैं। नेक्स्ट है, अलैंगिक प्रजनन लैंगिक प्रजनन से भिन्न है। अलैंगिक प्रजनन में डैश होता है। तो अलैंगिक जो प्रजनन होती है वो लैंगिक प्रजनन से भिन्न होता है और अलैंगिक जो प्रजनन होती है इसमें नए जीव जो जनक होते हैं वो माता-पिता के समान ही दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the fertilized egg the zygote gets implanted in the, कहाँ पर होता है? यूटेरस में। The fertilized egg the zygote gets implanted in the uterus. और पक्षी वर्ग जो होते हैं वो अंडज होते हैं, गर्भाशय में ही युग्मनज से भ्रूण परिवर्धन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्यों में पाए जाने वाले प्लेसेंटा ऊतक द्वारा निम्न में से कौन सा काम किया जाता है?
तो जो प्लेसेंटा होती है ये क्या करती है? भ्रूण को, भ्रूण से अपशिष्टों को बाहर निकालना और भ्रूण को पोषण प्रदान करना। तो भ्रूण में जितने भी अपशिष्ट होते हैं इनको ये बाहर निकालता है और भ्रूण को पोषण प्रदान करने का भी काम करता है। तो ये प्लेसेंटा जो होती है ये भ्रूण के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। नेक्स्ट है, नर जनन कोशिकाओं का उत्पादन डैश होता है। तो नर जनन जो कोशिकाएं होती हैं इनका उत्पादन कहाँ पर होता है? वृषण में होता है। इनकी संख्या कितनी होती है? इनकी संख्या दो होती है। वृषण जो होता है नर जनन ग्रंथियां हैं जो कि अंडाकार होती है। वृषण नर में पाया जाने वाला प्राथमिक जनन अंग है। वृषण के सेलों द्वारा नर युग्मक का निर्माण होता है और शुक्राणुओं के उत्पादन के लिए आवश्यक ताप शरीर के ताप से कम होता है। शुक्राणु की लंबाई 5 माइक्रॉन होती है। शुक्राणु शरीर में 30 दिनों तक तथा मैथुन के बाद स्त्रियों में केवल 72 घंटे तक जीवित रहते हैं। अधिवृषण से शुक्राणु शुक्रवाहिका में पहुंचते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंगिक प्रजनन के दौरान जब दो अलग-अलग जीवाणु कोशिकाएं संयोजित होती है तो ये डैश का निर्माण करते हैं। किसका निर्माण करते हैं? युग्मनज का निर्माण करते हैं। लैंगिक प्रजनन के दौरान जब दो अलग-अलग जीवाणु कोशिकाएं संयोजित होती है तो वे युग्मनज का निर्माण करती हैं। नेक्स्ट है, which of the following type of reproduction allow for greater variation to be generated? Answer हो जाएगा sexual. Sexual types of reproduction allow for greater variation to be generated. विभिन्नता जीव के ऐसे गुण हैं जो उनमें अपने जनकों अथवा अपनी ही जाति के अन्य सदस्यों की उसी गुण के मूल से विभिन्नता दर्शाते हैं। यही क्या कहलाती है? विभिन्नता। जनन सेलों के क्रोमोसोम या जीन की संरचना या संख्या में परिवर्तन के कारण उत्पन्न होने वाली विभिन्नता को जननिक विभिन्नता कहते हैं। इसे अनुवांशिक विभिन्नता भी कहा जाता है क्योंकि ये एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में संचरित होते हैं। नेक्स्ट है, भ्रूण के लिए भोजन संग्रहित करने वाली जनन कोशिकाओं को क्या कहा जाता है? भ्रूण के लिए भोजन संग्रहित करने वाली जनन कोशिकाओं को मादा युग्मक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह पौधा जो कायिक प्रवर्धन द्वारा नहीं बढ़ता है, आंसर हो जाएगा वह क्या होगा? पपीता। पपीता जो होता है कायिक प्रवर्धन के द्वारा नहीं बढ़ता है। पपीता का जो खाने योग्य भाग है वह मध्य फल भित्ति होता है। संपूर्ण फलों को तीन भागों में विभाजित किया गया है।
सरल फल जैसे कि पपीता, सेब आदि, ये क्या होते हैं? सरल फल होते हैं। दूसरा जो होता है पुंज फल या समूह फल, जैसे शरीफा, सदाबहार, स्ट्रॉबेरी इत्यादि। थर्ड जो होता है वो होता है संग्रहित फल, जैसे कटहल, सहतूत, गुलर इत्यादि। फल के दो प्रकार होते हैं, सत्य फल और असत्य फल। यदि फल के बनने में केवल अंडाशय ही भाग लेते हैं तो उन्हें कहा जाता है सत्य फल, जैसे कि आम। आम क्या होता है? एक सत्य फल है, ट्रू फ्रूट्स है। और असत्य फल में अंडाशय के अतिरिक्त पुष्पासन, बाह्य दल आदि भाग लेते हैं, इन्हें क्या कहा जाता है? सेब। तो सेब क्या है? एक असत्य फल है, फॉल्स फ्रूट्स है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा मानवों में पुरुष प्रजनन प्रणाली का हिस्सा नहीं है? तो कौन सा हिस्सा नहीं है? अंडाशय। ये अंडाशय किसमें पाया जाता है? मादा में पाया जाता है, ये पुरुषों का हिस्सा नहीं होता। नेक्स्ट है, अमीबा में प्रजनन कैसे होता है? तो अमीबा में जो प्रजनन होता है वह होता है द्विविखंडन के द्वारा। नेक्स्ट है, प्रजनन को कितनी अधिकतम श्रेणियों में बांटा गया है? तो प्रजनन जो होती है इसको अधिकतम दो श्रेणी में बांटा गया है, पहला लैंगिक प्रजनन और दूसरा है अलैंगिक प्रजनन। मादा मानव में नर प्रजनन में लैंगिक अंग एवं वृषण एवं वृषण को अधिवृष, शुक्र वाहिका, शुक्राशय, मूत्रमार्ग, शिश्न, पुनःस्थित प्रोस्टेट, ये सभी के हैं। मानव एकलिंगी प्राणी है, अर्थात नर एवं मादा लिंग अलग अलग जीवों में पाए जाते हैं। जिस प्रक्रम द्वारा जीव अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? प्रजनन कहते हैं। शैवालों में कायिक प्रजनन, अलैंगिक प्रजनन और लैंगिक प्रजनन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश के परिणाम स्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है। आंसर हो जाएगा उर्वरकीकरण। उर्वरकीकरण के परिणाम स्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है। नेक्स्ट है, माँ के शरीर के अंदर बच्चे के विकास लगभग कितने महीने लगते हैं? तो माँ के शरीर में बच्चे के विकास के लिए लगभग नौ महीने का समय लगता है। नेक्स्ट है, अलैंगिक प्रजनन होता है। तो अलैंगिक जो प्रजनन होता है वो कम विकसित जानवर और पौधे में होता है। Option number option number D यहाँ पर राइट हो जाएगा। पौधे और जानवर दोनों में ही होता है। और जिस प्रक्रम द्वारा जीव अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? प्रजनन कहते हैं। नेक्स्ट है, परिपक्व शुक्राणु का उत्पादन कहाँ पर होता है? परिपक्व शुक्राणु का उत्पादन होता है वृषण में। नेक्स्ट है, प्रसव पीड़ा डैश की दीवारों में संकुचन के कारण होता है। तो प्रसव की जो पीड़ा होती है वह गर्भाशय की दीवारों में संकुचन के कारण होता है। रिलैक्सिन हार्मोन कार्पस ल्यूटियम द्वारा स्रावित होता है। गर्भाशय में गर्भावस्था में यह अंडाशय, गर्भाशय एवं अपरा में उपस्थित रहता है। यह हार्मोन प्यूबिक सिम्फाइसिस को मुलायम करता है और यह गर्भाशय को सिकुड़ने से रोकता है। यह ग्रीवा को चौड़ा करता है, इससे बच्चे के जन्म में सहायता मिलती है। गर्भाशय का प्रमुख कार्य निषेचित अंडाणुओं को भ्रूण परिवर्तन हेतु उचित स्थान प्रदान करना होता है। नेक्स्ट है, वृषणों से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन स्रावित होता है। तो वृषणों से टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो होता है वह स्रावित होता है।